नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल astro update में। आज के हमारे इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मनुष्य का बृहस्पति ग्रह अशुभ होने पर उसे ठीक करने के उपायों के बारे में। गुरु ग्रह को जीवन में हर क्षेत्र में सफलता के पीछे बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। सफलता के पीछे सकारात्मक ऊर्जा का होना बेहद जरूरी है और यही काम गुरु ग्रह करता है। अगर गुरु ग्रह कमजोर हो तो तमाम तरह की मुश्किलें जीना बेहाल कर देती हैं, बनते हुए काम बिगड़ जाते हैं, किसी भी काम में यश नहीं मिलता है, घर में पैसे की तंगी बनी रहती है और स्वास्थ्य पर भी इसका असर दिखने लगता है। ऐसे में यह जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है कि गुरु ग्रह से पीड़ित व्यक्ति अपने ऊपर अशुभ प्रभाव दे रहे गुरु के फल को समाप्त कैसे करे, कौन से उपायों को व्यक्ति अपनाए जिससे उसका गुरु ग्रह मजबूत हो जाए और शुभ फल देने लगे। तो आइए अब जानते हैं गुरु ग्रह को मजबूत करने के उपायों के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें और नए Videos के नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन को दबा दें। अब बात करें बृहस्पति ग्रह के उपायों के बारे में, तो पहला उपाय है, यदि किसी व्यक्ति के ऊपर गुरु ग्रह अपना अशुभ फल दे रहा है तो उस व्यक्ति को रोज सवेरे पीपल में जल चढ़ाना चाहिए, अपने आचरण को शुद्ध रखना चाहिए और हमेशा सच बोलना चाहिए। ऐसा करने से गुरु अपना शुभ फल देने लगता है। दूसरा उपाय, गुरु ग्रह को मजबूत करने के लिए पीड़ित मनुष्य को रोजाना स्नान करने के बाद केसर का तिलक लगाना चाहिए और यदि केसर न हो तो हल्दी का तिलक लगाना चाहिए। ऐसा करने से पीड़ित मनुष्य के ऊपर गुरु अपना बुरा प्रभाव समाप्त कर लेता है और शुभ फल देने लगता है। तीसरा उपाय, गुरु ग्रह को मजबूत करने के लिए पीड़ित व्यक्ति को गुरुवार के दिन पीली वस्तु का सेवन करना चाहिए और अपने घर में सुबह और शाम दोनों समय धूप दीप करना चाहिए और अगर संभव हो तो कपूर जलाना चाहिए। चौथा उपाय, यदि गुरु अशुभ फल दे रहा है तो गुरुवार के दिन केले के पेड़ का पूजा करना चाहिए और बृहस्पतिवार का व्रत भी करना चाहिए। पांचवा उपाय गुरु का, रोज सवेरे विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए। यह उपाय बहुत ही लाभकारी है। इस उपाय को करने से गुरु अपना शुभ फल देने लगता है। छठा उपाय, यदि गुरु अपना कुपित प्रभाव दिखा रहा हो तो कभी भी अपने माता पिता, गुरु और घर के बुजुर्गों की अनादर नहीं करनी चाहिए। और सातवां सबसे अंतिम उपाय, गुरु ग्रह के बुरे प्रभाव से पीड़ित व्यक्ति को अपने हाथ में पंचमुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। ऐसा करना खराब फल दिखा रहे गुरु ग्रह को शांत करता है। तो ये हैं ऐसे सात अचूक गुरु के उपाय जिसको अपनाकर व्यक्ति कुपित फल दिखा रहे बृहस्पति को शांत कर सकता है। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्त और परिवारों के बीच शेयर कीजिए।